So hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सीखने वाले 3 by 3 rubiks cube पे attractive pattern. वो बहुत जोरदार लगता है 3 by 3 rubiks cube पर दिखने पर। और आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले। इस वीडियो में सीखने वाले cube in a cube pattern और cube in a cube in a cube pattern. तो दोस्तों वीडियो पर एंड तक बने रहे। तो आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ cube in a cube pattern. तो दोस्तों आपको cube in a cube pattern बनाने के लिए क्या करना होगा, cube को सोल्व पोजीशन में रखना होगा। ऐसा नहीं कि आपका cube पूरा स्क्रम्बल हो रहा है फिर आप cube in a cube pattern बना रहे हो तो स्क्रम्बल पोजीशन में आपका cube in a cube pattern नहीं बनेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आपको cube सोल्व करना आना चाहिए। अगर आपको cube सोल्व करना नहीं आता है तो ऊपर आई बटन चल रहा होगा, उससे आप उसको पे क्लिक करके आप मेरी 3 by 3 rubiks cube के ट्यूटोरियल की वीडियो देख सकते हो और उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप कहाँ से भी देख सकते हो। वैसे तो ऊपर आई बटन चल रहा है। तो अब आपको क्या करना है, cube को किस भी तरह से पकड़ लेना है। पर उस मैं आपको सिखाऊं उस पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो। तो अब, अब हम सीखते हैं cube in a cube pattern. तो मैं 3 स्टेप में सिखाऊंगा। फर्स्ट स्टेप में तो हम बनाएंगे cube in a cube pattern, फिर उसी cube in a cube pattern की पोजीशन से हम बनाएंगे cube in a cube in a cube pattern, फिर बन जाएगा। फिर मैं आपको direct cube in a cube in a cube pattern बनाना भी सिखाऊंगा। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप cube किस भी पोजीशन से पकड़ रख सकते हो, पर मैं व्हाइट को टॉप में रख रहा हूँ और ब्लू को फ्रंट में रख रहा हूँ। मैं इस तरह से पकड़ रहा हूँ कि लास्ट में अट्रैक्टिव लगेगा cube in a cube pattern दिखने में। तो आपको क्या करना है, इस तरह से पकड़ लेना है। फिर आपको ऊपर एल्गोरिथम चल रहा होगा स्क्रीन पे, आप वहां से देख देख के एल्गोरिथम के हिसाब से मूव परफॉर्म कर सकते हैं। तो फर्स्ट मूव क्या बोल रहा है, R F R U prime B U R two F two U prime F prime L D prime L prime F two U. तो दोस्तों आप ये मूव परफॉर्म करोगे तो आपका बन जाएगा, क्या बन जाएगा, cube in a cube pattern. तो cube in a cube pattern देखो दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। और इस तरह से आप देखो हमारे फ्लैग जैसे लग रहा है, इंडियन फ्लैग जैसे। देखो ऑरेंज व्हाइट ग्रीन, इसलिए मैंने व्हाइट को ऊपर रखा था और ब्लू को फ्रंट में रखा था। तो अब हम इसी pattern से हम बनाने वाले cube in a cube in a cube pattern. तो वैसे तो इस pattern से ऐसे आप इसको ऐसे मूव करोगे तो हो जाएगा, पर ऐसे चीटिंग हो जाती है। तो अब आपको cube in cube in cube pattern बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, ऊपर वाली टॉप वाली साइड में एक आपको इस तरह से आपको अल, अल रखना है, जैसे अल रखना है इस तरह से। फिर आपको ऊपर ऐसे रखना है, जैसे अब इस अल को मान लो किस भी तरफ से आप ऐसे कर लो, जैसे अल रखना, ऐसे नहीं रखना है, अल बनाना रखना है ऊपर वाली टॉप साइड में। फिर आपको फ्रंट में इस साइड इस तरह का अल रहेगा और टॉप में आपको इस तरह का ऊपर वाली साइड में सही अल दिखना चाहिए ना। फिर आपको वापिस से मैं आपको ऊपर नया एल्गोरिथम आ गया होगा उसको परफॉर्म करना है। नया एल्गोरिथम क्या बोल रहा है, L two B prime D B D prime B prime D B U B prime D prime B D B prime D prime B U prime, फिर आपको लास्ट में एल टू। तो दोस्तों आप ये मूव परफॉर्म करोगे तो आपका बन जाएगा cube in a cube pattern. देखो cube in a cube in a cube, इधर भी हो गया ना फ्लैग जैसा, इधर भी हो गया ना फ्लैग जैसा, और इधर देखो कितना अच्छा कॉम्बिनेशन से आपका कितना attractive cube in a cube pattern बन रहा है। तो दोस्तों अब मैं आपको direct cube in a cube in a cube pattern सिखाने वाला हूँ। इतनी देर हमने क्या किया था, हमने पहले cube in a cube pattern बनाया था, फिर उसके बाद हमने बनाया cube in a cube in a cube. अब मैं आपको direct cube in a cube in a cube pattern सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको इसको सोल्व पोजीशन में लेके आना होगा। तो सबसे पहले मैं इसको सोल्व पोजीशन में लेके आ जाता हूँ। तो मैं क्यूब को सोल्व पोजीशन में लेके आ गया हूँ। तो आप इसको इस बार भी किस भी तरफ से पकड़ सकते हो, कौन से भी होल्डिंग पोजीशन रख सकते हो, पर मैं इस बार व्हाइट टॉप में और ग्रीन फ्रंट में रखता हूँ, तो आप भी इस तरह से रख सकते हो। तो अब एल्गोरिथम आपके न्यू एल्गोरिथम आ गया होगा, पर ये थर्ड एल्गोरिथम ये लास्ट है। वैसे तो आप उस तरह से भी कर सकते हो, पर आप डायरेक्ट भी अगर आपको दोस्त को डायरेक्ट बताना हो तो आपको दोस्त को डायरेक्ट बताना हो तो आप इस तरह से भी कर सकते हो। तो अब एल्गोरिथम क्या बोल रहा है, F prime L prime F prime D prime R two U prime R D F U two F U prime L F prime D F R, फिर आप लास्ट में डी प्राइम। तो दोस्तों इस बार हमारा बन चुका है direct cube in a cube in a cube pattern. तो देखो ये दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो कौन से अपलोड करनी है कमेंट में ज़रूर बताना। और आप cube in a cube in a cube pattern direct बनाएं तो आप टॉप में वाइट टॉप में वाइट रखें और फ्रंट में ग्रीन रखें, तभी वो दिखने में थोड़ा इस तरह से अट्रैक्टिव लगेगा। देखो ये कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो कौन से अपलोड करनी कमेंट में ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ एक दोस्त के साथ इसको शेयर कर देना। और आपको 3 by 3 rubiks cube सीखना हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप वहाँ से जाके सीख सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। बाय दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।